काम की कमी नहीं है। आप देखिए, मैं आपको बताता हूँ कि आने वाले हमारे 2020 से 2030 या 2050 तक मोबाइल्स का इतना ज़्यादा बड़ा सेगमेंट है हमारे आने वाले लाइफ में। सो दोस्तों, मोबाइल पर तो इतना बिजनेस है आज की डेट में। अगर मैं कहूँ कि इंडिया में सबसे टॉप लेवल पे अगर टेक्निकली कोई बिजनेस है तो वो मोबाइल रिपेयरिंग का है। उसने कंप्यूटर और लैपटॉप के बिजनेस को बहुत पीछे छोड़ दिया है। उसमें जो रिपेयरिंग का जो बिजनेस है उसका आप देखिए, आप जाइए किसी हब में, आप खड़े होने की जगह नहीं होती। हम अगर मोबाइल रिपेयरिंग में दोस्तों, अगर एक मोबाइल बनाने वाला टेक्नीशियन अगर दिन भर बैठता है, मैं बता सकता हूँ उसके बाद में दस मोबाइल भी आते हैं दोस्तों, तो अगर वो पाँच मोबाइल भी बनाता है ना तो मिनिमम हज़ार रुपये तो लेके जाएगा, मिनिमम हज़ार रुपये तो लेके जाएगा। और इतना एक बैंक में काम करने वाले पीओ की सैलरी नहीं होती, एक दिन का हज़ार, आप सोचे तीस हज़ार। इंडिया का Mobile इंस्टिट्यूट कौन है? दोस्तों नमस्कार, उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरा नाम है देवव्रत अग्रवाल और आप देख रहे हैं asiaTelecom का चैनल। दोस्तों हमेशा की तरह कभी ना कभी मैं एक ऐसे एक वीडियो बनाता हूं आपके लिए और ये आपको समझाना चाहता हूं कि मार्केट में एक्चुअल चल क्या रहा है। दोस्तों मैं यहाँ पे पॉइंट उठाना चाहता हूँ। देखिए मेरे पास एक मैसेज हो रहा है, आप इसको पढ़ सकते हैं तो, कि मेरे पास तरह तरह के लोग मेरे से सोल्यूशन मांगते हैं। अलग अलग यूट्यूब चैनल पे हम, हम देखते हैं कि हर यूट्यूब चैनल के नीचे कहीं ना कहीं लोग सोल्यूशन मांगते रहते हैं कोई ना कोई चीज़ का कि सर इसका क्या फॉल्ट होगा, सर उसका। खैर ठीक है, सोल्यूशन मांगना भी एक लाजमी है कि हो सकता है कि सामने वाला उसको सही सोल्यूशन दे दे। पर दोस्तों मुझे लगता है कि जनरली मेरे पास बहुत से ऐसे कॉल आते हैं कि सर मैं पाँच साल से काम कर रहा हूँ, मैं सात साल से काम कर रहा हूँ, मैं काम कर लेता हूँ सर, बट मैं ट्रेसिंग नहीं कर पाता, मैं फलाना नहीं कर पाता। मतलब वो एक तरह से सिर्फ एक मोबाइल रिपेयरिंग इस तरह से काम कर रहे हैं कि वो सिर्फ चार्जिंग कनेक्टर निकालना, लगाना, माइक सोल्डिंग, डी सोल्डिंग, डी सोल्डिंग, या फिर बात करें जो यूट्यूब में उनको मिल गई ट्रिक है तो उस ट्रिकों से उन्होंने शॉर्टिंग निकाल ली या फिर जो भी काम अपने करना बना लिए, सो या फिर जंपर पिक निकाल के उन्होंने जंपर लगा दिया और फिर हो गया। पर उनको ये तक नहीं पता कि एक्चुअल में जंपर लगाना क्यों था, जंपर नहीं लगाते तो क्या फॉल्ट आता, अगर ये शॉर्टिंग से नहीं निकला तो दूसरा मैटर क्या है, सही ट्रेसिंग का तरीका क्या है, कंपोनेंट का नॉलेज। तो दोस्तों वो तो चीज़ें उनको पता ही नहीं है, बस सिर्फ यूट्यूब से भरोसे से सीख रहे हैं। तो मैं आप सभी ऐसे स्टूडेंट को जो सिर्फ अपनी दुकान खोल के, मैं उन्हीं लोग की बात करूंगा जो अपनी दुकान खोल के बैठे हुए हैं और सिर्फ यूट्यूब के भरोसे से वो सोचते हैं कि सर कोई बढ़िया वीडियो बना दीजिए और हम सीख जाएं। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, कोई भी यूट्यूबर अगर मोबाइल रिपेयरिंग की बात करें, ऐसे वीडियो कभी भी पूरे नहीं बनाएगा दोस्तों, वो कहीं ना कहीं बाईपास वीडियो बनाएगा। आप देखिए अगर किसी इंस्टीट्यूशन की बात करें हम या किसी भी, तो वो आपको सिर्फ इस तौर पे वीडियो दिखाएंगे ताकि आप उनको, उनको समझ सकें, उनके इंस्टीट्यूट को समझ सकें और आपको लगे कि हाँ ये एक बेहतर है तो हम इस पर सीखने जाएं। बाकी जो, जो नॉर्मल टेक्नीशियन है, जैसे आप किसी के भी वीडियो देख लीजिए सॉफ्टवेयर में, कहीं ना कहीं वो बहुत अच्छी चीज़ें दिखा देते हैं पर टूल्स नहीं देते, कहीं ना कहीं वो बहुत अच्छी चीज़ डाल देते हैं पर उसकी लिंक नहीं देते, आप लिंक मारते रह जाते हो। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि हम सिर्फ यूट्यूब पर निर्भर हो गए हैं। बेसिक से लेकर एडवांस लेवल की चीज़ पर भी हम यूट्यूब पर निर्भर हो गए हैं। हम सोचते हैं कि आज कोई ना कोई एक ऐसा वीडियो डाल ही देगा, आज कोई ना कोई एक ऐसा कुछ डाल देगा कि भाई हम उससे कुछ सीख लेंगे। दोस्तों मेरा मानना ये है कि सीखिए किसी इंस्टीट्यूट में जाके प्रॉपर तरीके से, उसके बाद यूट्यूब आपको इम्प्रूव करता है, सिखाता कभी नहीं है। हाँ, आपकी नॉलेज को आगे बढ़ाएगा, पर आप में नॉलेज है ही नहीं और आप चाहते हो कि मुझे डायरेक्ट कोई सोल्यूशन मिल जाए, तो दोस्तों किसी भी मोबाइल का डायरेक्ट कोई सोल्यूशन नहीं होता है। अब बहुत से लोग बोलते हैं सर चा, चार्जिंग पॉज का क्या सोल्यूशन है, भाई हमने बता दिया ये थर्मिस्टर है, हटा दो इसको। अब उन्होंने दोस्तों ये नहीं सोचा कि वो हटाना क्यों है, या ये नहीं सोचा कि यार सर वो नहीं हुआ तो दूसरा क्या, सर स्टेप वन क्या हो सकता है, सर स्टेप टू क्या हो सकता है। फिर बाद में वो एक एक करके सवाल पूछते जाते हैं, फिर पूछते हैं सर पूरा चार्जिंग का वही बता दीजिए। सो मैं ये समझता हूँ कि आप जो यूट्यूब में जो वीडियो देख के सीख रहे हैं उनसे मेरी हाथ जोड़ के विनती है कि किसी भी इंस्टीट्यूट जाइए, मेरे पास मत आइए, कहीं भी जाइए, मेरे पास आना है मेरे पास आइए, कहीं भी जाइए, पर प्रॉपर तरीके से सीखिए, इंस्टीट्यूशन में जाके सीखिए, सही नॉलेज लीजिए। दोस्तों हाल ही में मुझे याद है कि मैंने एक दो जन से बात किया और वो मेरे से कहते हैं कि सर मेरे पास काम बहुत है और मैं आना तो चाहता हूँ बट मुझे आप है ना वैसे ही सिखा दीजिए ऑनलाइन, या जो भी उनका वे था कहने का। मैंने उनसे यही चीज़ कही कि देखिए भाई साहब, अगर आप दस दिन भी मुझे नहीं दे पाएंगे अपना और दस दिन भी आप यहाँ पे आके सीख नहीं पाएंगे, सो आप जो काम कर रहे हैं आप वो बेकार है आपके लिए। मैं ये कहता हूँ कि आप उतना भी काम जो ले रहे हैं ना वो आप अपने काम को ही ख़राब करेंगे दोस्तों। प्रॉपर नॉलेज नहीं होगा, सही तरीका गाइडेंस नहीं होगा, तो आप अपने काम को ही ख़राब करते जाएंगे। और फिर आप उसमें जो काम कर रहे हैं तीन चार में से एक आध बन गया, वो भी तुक्केबाजी से, वो भी कोई वीडियो वीडियो देख कर। दोस्तों मैंने अक्सर ये देखा है कि लोग हार्डवेयर से कतराते हैं और सॉफ्टवेयर का कर लेते हैं, क्योंकि सॉफ्टवेयर के बहुत सारे सोल्यूशन मिल जाते हैं, पर हार्डवेयर का काम नहीं कर पाते क्योंकि हार्डवेयर के सोल्यूशन नहीं मिल पाते। भाई किसी के सोल्यूशन के लिए क्यों बैठे हैं आप, क्यों किसी का इंतजार कर रहे हो? आप अपने खुद का सोल्यूशन बनाओ दोस्तों, सही प्रॉपर नॉलेज रखो, सर्किट की सप्लाई का नॉलेज रखो, सो आप खुद ही ट्रेस करके उसको सही तरीके से उसको बना सकते हैं। ये बात मैं सारे यूट्यूबर्स और ये बात मैं जो भी मेरे सब्सक्राइबर हैं और जो भी मुझे पहली बार देख रहे हैं, मैं उन सबसे ये कहना चाहता हूँ, मैं आपसे ये नहीं कहूँगा कि आप मुझे सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, बिल्कुल मत करो दोस्तों। बट मेरी एक बात ज़रूर मान लो कि अगर आप प्रोफेशनल बनना चाहते हो तो प्रोफेशनल तरीके से सीखो। अगर आप एवं ही रहना चाहते हो और घर पे बैठकर बस आपका टाइम पास है, तो आप टाइम पास के हिसाब से फिर दोस्तों ये यूट्यूब वीडियो देखिए, जो भी आपको देखना है वो तो आप देखते ही हैं। सो बस मैं आपसे यही विनती करता हूँ कि सही काम करें और सही काम करने से क्या होता है दोस्तों, हमें नॉलेज मिलता है और उसके बाद जब यूट्यूब के वीडियो देखते हैं ना तो बहुत कुछ समझ में आता है। जो सही काम करके सीखते हैं दोस्तों वो फिर फॉरेन के वीडियो भी देखेंगे ना आप तो उनको समझ में आएगा, लैंग्वेज मैटर नहीं करती है, वो क्या कर रहे हैं हमें पता चल जाता है। हाँ वो किस सेक्शन पे हैं, वो कौन सी टेस्टिंग यूज़ कर रहे हैं, वो कोल्ड टेस्टिंग कर रहे हैं, हॉट टेस्टिंग क्या कर रहे हैं, वो एक रेजिस्टेंस चेक कर रहे हैं, कहाँ जंपर लगा रहे हैं, तो हमें बारीकियाँ पता चल जाती हैं और उन्हीं पर हम काम कर सकते हैं, फिर हमें इम्प्रूवमेंट मिलती है। बट अभी तो क्या है, हमें कोई ना कोई सर क्लू दे दो, सर कहीं पे वीडियो बना दो, सही सर कहीं कुछ कर दो। वो इस इंतजार में बैठे हुए हैं कि कहीं ना कहीं उनको कुछ मिल जाए। अच्छा, इस इंतजार में वो क्या करते हैं दोस्तों, अपनी आधी जिंदगी निकाल देते हैं, अपने पाँच दस साल, और वो मार्केट में इतने पीछे हो जाते हैं कि उनके साथ में काम करने वाला आदमी कहीं से सीख कर आता है और उनसे आगे निकल जाता है। फिर वो सोचता है यार मेरे सामने वाले पर तो भीड़ ज़्यादा है, या मेरे सामने वाला तो आईसी का काम कर रहा है, उसका बड़ा नाम है। क्यों? क्योंकि वो प्रॉपर तरीके से सीखा हुआ है। मेरे भाई तुमने वो प्रॉपर नॉलेज ली नहीं, तुम अभी भी घर पे ही बैठे हुए हो। दोस्तों घर पे ही सब कुछ मिलना होता तो आदमी को बाहर निकलने की जरूरत ही नहीं पड़ती, मुंह में ही खाना आ जाता, हाथ पैर अपने आप अपने आप ही कपड़े पहन जाते, सब कुछ अपने आप ही होता, तो आप घर से निकले निकल क्यों रहे हो? मैं ये मानता हूँ कि कभी कभार ऐसा होता है कि बहुत से लोग बोलते हैं कि सर हाँ बहुत ज़्यादा दूर पड़ते हैं कोई इंस्टीट्यूट, जैसे मेरे पास में आना चाहते हैं, बोलते हैं सर बहुत दूर होता है। तो दोस्तों मैं ये समझता हूँ कि अगर आपको एक अच्छा नॉलेज लेना है, अच्छी चीज़ लेना है, थोड़ा समय तो आपको अपना देना पड़ेगा और वो थोड़ा समय आपकी पूरी ज़िंदगी बनाएगा, ये बात जरूर ध्यान रखिएगा। और अगर आप थोड़ा समय नहीं देंगे तो पूरी ज़िंदगी में आप आधा अधूरा काम करते रहेंगे और यही सोचते रहेंगे कि काश मैं चले जाता। तो दोस्तों आप ये सोचिए कि पाँच दस साल आप अपना यूट्यूब देख के निकाल देंगे और फिर टेक्नोलॉजी और इम्प्रूव हो जाएगी, उसके बाद में फिर क्या आप पुरानी चीज़ें तो सीख नहीं पाए और नई चीज़ें और जब आ जाती हैं तो वो तो आप सीखने से और फिर आप सोचेंगे कि नहीं अभी अब तो मैं किसी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करता, और मैं आपको लिख के दावा करता हूँ कि किसी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करने का आपको दिमाग में आता कि अगर मैंने बहुत पहले कर लिया होता तो आज मैं एक प्रोफेशनल टेक्नीशियन होता और अपने क्षेत्र में अपना नाम कर लेता। दोस्तों मेरी ये बात को ध्यान रखिएगा, किसी ना किसी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन कीजिए, मैं नहीं बोलता मेरे को ज्वाइन करें, आप कहीं पे भी जहां बेहतर लगे, जहां जिस इंस्टीट्यूट का आउटपुट आपको अच्छा लगे, जिस इंस्टीट्यूट के स्टूडेंट का आउटपुट आपको अच्छा लगे, उस इंस्टीट्यूट को ज्वाइन कीजिए, पर सही तरीके से प्रॉपर नॉलेज लीजिए, यही आपसे विनती है। और क्योंकि दोस्तों होता है क्या है कि ऐसे ही टेक्नीशियन जनरली ज़्यादातर मोबाइलों को ख़राब कर देते हैं, सही मोबाइल को भी डेड कर देते हैं और फिर उनको किसी तीसरे टेक्नीशियन को बनाना पड़ता है, जो भी एक कंडीशन में रिपेयर से भी बाहर हो जाता है। और ये हानि केवल सिर्फ कस्टमरों को होती है। कोशिश करें दोस्तों मोबाइल को डेड मत करें, दो मोबाइलों को बनाएं, प्रॉपर नॉलेज होगा सो आप मोबाइलों को पता होगा कि आपको क्या चेक करना है। सिर्फ उसको हीट करने से या उसको सिर्फ उसको थिनर से साफ़ करने से मोबाइल फ़ोन डेड चालू नहीं होते दोस्तों। एक बार मैं आपको बता दूं, ये सिर्फ आपके तुक्केबाजी के फ़ोन है। प्रॉपर नॉलेज लो कि किस तरह से आईसी को रिवॉल्व करना है, किस तरह से आईसीओ की पहचान, कंपोनेंट की सप्लाई, किस कंपोनेंट से डेड हो रहा है, या सर्किट ट्रेसिंग या माइक बनाना, स्पीकर बनाना, हर तरह का काम आता है दोस्तों। आज की डेट में काम की कमी नहीं है। आप देखिए, मैं आपको बताता हूँ कि आने वाले हमारे 2020 से 2030 या 2050 तक मोबाइल्स का इतना ज़्यादा बड़ा सेगमेंट है हमारे आने वाले लाइफ में। सो दोस्तों मोबाइल पर तो इतना बिजनेस है आज की डेट में, अगर मैं कहूँ कि इंडिया में सबसे टॉप लेवल पे अगर टेक्निकली कोई बिजनेस है तो वो मोबाइल रिपेयरिंग का है। उसने कंप्यूटर और लैपटॉप के बिजनेस को बहुत पीछे छोड़ दिया है। उसमें जो रिपेयरिंग का जो बिजनेस है उसका आप देखिए, आप जाइए किसी हब में, आप खड़े होने की जगह नहीं होती आपको। आप जाइए किसी लैपटॉप या कंप्यूटर हार्डवेयर में, वहाँ पर सब खाली, क्योंकि आजकल वो सारी चीज़ें लोग अपने सर्विस सेंटर से ही बना रहे हैं। पर मोबाइल रिपेयरिंग में दोस्तों लोग टेक्नीशियनों के पास आ रहे हैं, वो कहीं भी सर्विस सेंटर में नहीं जाते, क्योंकि उनको पता है कि सर्विस सेंटर के आउटपुट इतने अच्छे नहीं होते हैं, उनका व्यवहार या बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों, तो उनको वही चीज़ें अच्छे दाम में एक मोबाइल रिपेयरिंग से, मोबाइल रिपेयरिंग वाले से मिल जाता है। तो आ, दोस्तों मुझे लगता है कि आपको किसी की भी बात नहीं सुननी चाहिए, आपको अपने दिल की बात सुननी चाहिए। आने वाला समय में इस मोबाइल रिपेयरिंग का है, जिसमें नए नए इंजीनियर्स, जो इंजीनियर्स इंजीनियरिंग करके आते हैं वो भी ये काम कर रहे हैं, जो नॉलेजेबल है वो भी ये काम कर रहे हैं, जो किसी फील्ड से कूदे हुए हैं, जो किसी फील्ड में काम कर रहे हैं वो भी अपना फील्ड को चेंज करके ये काम कर रहे हैं। क्यों काम कर रहे हैं आप ये क्यों नहीं सोचते? आप सोचिए कि मोबाइल रिपेयरिंग में इतना काम है कि अगर आप सही तरीके से करेंगे ना दोस्तों तो आप अपनी लाइफ बना सकते हैं। बट यही है कि हाँ, हम अगर मोबाइल रिपेयरिंग में दोस्तों, अगर एक मोबाइल बनाने वाला टेक्नीशियन अगर दिन भर बैठता है, मैं बता सकता हूँ उसके बाद में दस मोबाइल भी आते हैं दोस्तों, तो अगर वो पाँच मोबाइल भी बनाता है ना तो मिनिमम हज़ार रुपये तो लेके जाएगा, मिनिमम हज़ार रुपये तो लेके जाएगा। और इतना एक बैंक में काम करने वाले पीओ की सैलरी नहीं होती, एक दिन का हज़ार, आप सोचे तीस हज़ार, बाईस बीस हज़ार रुपये सैलरी मिलते हैं दोस्तों। आप सोचो, आप फोल्डर चेंज करते हो या आप अगर रिंगर, माइक, स्पीकर, कितने फॉल्ट आते हैं, टच का काम ना करना, कितने सारे फॉल्ट्स आते हैं दोस्तों यहाँ पे, माइक का काम ना करना, डिस्प्ले का काम ना करना, आपका लाइट सेक्शन या फिर आपका नेटवर्क सेक्शन या चार्जिंग सेक्शन, कितने सारे फॉल्ट आते हैं उसके, फिर डेड मोबाइल, फिर आपका फ्लैशिंग का एफआरपी, बहुत सारे फॉल्ट आते हैं दोस्तों। आपके फ्लैशिंग करना, लोगों पे हैंग हो रहा है। सो आप देखिए, अगर आप मेहनत करेंगे तो आप अपने जीवन को बदल सकते हैं। बट घर बैठ के सिर्फ यूट्यूब के सहारे रहेंगे सो जीवन भर आप सिर्फ ऐसे ही काम कर पाएंगे। मतलब आप ये सोचिए कि आप एक सहारे टिके हुए हैं और अगर वो हो गया तो हो गया, नहीं तो भाई सामने वाली दुकान पे तो हमें अपना मोबाइल देना ही है और उसका, और हम क्या है, हम उससे कमीशन ले लेंगे। तो ज़िंदगी भर कमीशन पे काम करिए या तो अपना नाम बनाइए और सही तरीके से काम कीजिए। यही मेरा इस वीडियो से संदेश है। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को सुनने के लिए, अगर आपने पूरा सुना होगा। Thank you very much. दोस्तों नमस्कार। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि अभी तक आपने मेरी बुक जो मोबाइल फ्लैशिंग सॉफ्टवेयर में मैंने बनाई है उसको आपने परचेज़ किया होगा। दोस्तों इसको परचेज़ कीजिए, इसमें मोबाइल फ्लैशिंग का बहुत सारा ज्ञान है और इसमें सिर्फ बातें लिखी नहीं गई हैं, इसमें चित्रों के साथ में बताई गई हैं स्टेप बाय स्टेप कि अगर कोई ड्राइवर किस तरीके से आप इसको ड्राइवर डाल सकते हैं, कौन से सीपीयू की किस तरह से पहचान होती है या फिर मोबाइल में किस तरह से फ्लैशिंग की जा सकती है, तो सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं। इस बुक को खरीदने के लिए आपको लिंक नीचे मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपने मेरे मोबाइल रिपेयरिंग ऐप्स डाउनलोड करने हैं तो गूगल प्ले स्टोर में जाइए, लिखिए देवव्रत अग्रवाल। मोबाइल रिपेयरिंग से संबंधित वीडियो सर्च करना है तो यूट्यूब में जाइए, लिखिए देवव्रत अग्रवाल या लिखिए एशिया टेलीकॉम। दोस्तों ज्ञान असीमित है, ये आप पर है कि आप उसको कितना पाना चाहते हैं। Thank you.